भारत की राजधानी दिल्ली जी ट्वेंटी देशों की मीटिंग के लिए सज धज कर तैयार है, जहां भारत इतने बड़े इवेंट के लिए पूरे जोर शोर से तैयारी कर चुका है और आज जी ट्वेंटी सम्मेलन का पहला दिन प्रारंभ होने जा रहा है। ऐसे में किसी के चेहरे पर खुशी तो किसी के चेहरे पर गम के माहौल हैं। बाइडन और ऋषि सुनक समेत दुनिया भर के शीर्ष नेता भारत आ चुके हैं और सभी के लिए खास तैयारियां हो चुकी हैं। इसी के साथ ही सुरक्षा का भी ऐसा ध्यान रखा गया है कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता। Anti drone system, Garud commandos, Sukhoi S U thirty M K I के साथ राफेल भी दिल्ली के आसमान पर निगरानी रख रहा है। दोस्तों, इस संगठन को दुनिया का एजेंडा तय करने स्पेन। तो दोस्तों, ये 27 देश हैं जो यूरोपीय संघ में शामिल हैं। दोस्तों, अगर मैं बात करूं फ्रांस, जर्मनी और इटली की, तो ये यूरोपीय यूनियन और जी ट्वेंटी इन दोनों संगठन में शामिल हैं। लेकिन दोस्तों, इन दोनों संगठनों में हमारा पड़ोसी देश Pakistan कहीं नहीं दिखता। इनमें से कई ऐसे देश हैं जो क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से Pakistan से काफ़ी छोटे हैं, फिर भी उन्हें जी ट्वेंटी का सदस्य बनाया गया है। ऐसे में Pakistan में जी ट्वेंटी की मीटिंग के दौरान हमेशा ही यह सवाल उठता है कि आखिर उनका देश इस संगठन में शामिल क्यों नहीं है। आबादी में दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा देश और क्षेत्रफल में तुर्की, जापान और फ्रांस जैसे देशों से बड़े Pakistan को इस संगठन में क्यों शामिल नहीं किया गया।
इस देश को जी ट्वेंटी संगठन में शामिल ना होने का सबसे बड़ा कारण इसकी अर्थव्यवस्था को बताया जाता है। Pakistan भले ही क्षेत्रफल में दुनिया का चौंतीसवां सबसे बड़ा देश है और जनसंख्या में पाँचवें नंबर पर है, लेकिन वह अर्थव्यवस्था के मामले में बयालीसवें स्थान पर है। Pakistan की इतनी खराब इकोनॉमी की वजह से ही इसे इस संगठन में शामिल नहीं किया गया है। यही नहीं, Pakistan से क्षेत्रफल में काफ़ी छोटे देश भी जैसे बांग्लादेश, इजराइल, स्वीडन, पोलैंड भी अर्थव्यवस्था में Pakistan को मात देते हैं। दोस्तों, 26 सितंबर 1999 को यह संगठन अस्तित्व में आया था। इसे अब वैश्विक अर्थव्यवस्था एवं राजनीति की धुरी माना जाता है। चीन, रूस, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटेन और भारत जैसी महाशक्तियों के इसमें शामिल हो जाने के कारण इस संगठन की अहमियत और बढ़ गई है। और Pakistan इस बात को लेकर गुस्से में रहता है कि हम इसका हिस्सा आखिर क्यों नहीं हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आने वाले कुछ सालों में अगर Pakistan अपनी अर्थव्यवस्था सुधार लेता है तो क्या उसे जी ट्वेंटी का सदस्य बनाया जाएगा या नहीं। तो दोस्तों, आज की अपनी क्लास को यहीं पर ही समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और हाँ, जो मैंने पूछा है उसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और चाहे तो अपने फ्रेंड्स के पास शेयर भी करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत मेरे प्यारे दोस्तों।